लक्सर के कावण मेले में श्रधालों की भीड बढ़ना शुरू हो गई है इस बार गंगा जल्ले ने आ रहे कावणियों की संख्या में काफी जाफा होने की उम्मीद है कावण यात्रा को लेकर पुलिस प्रशासन पहले से ही पूरी तरह से मुश्तेयत हो गया है लेकिन ग्रहम अंत्राले की एडवाजरी जारी होने के बाद से पुलिस प्रशासन और सतरकोर चौकनना हो गया है धर्मनगरे हरिद्वार में हरकी पौली और धार्मी स्थानों के अलावार रेल्वे स्टेशनों और बस स्टेंट पर डॉग स्कौईट बम नेरोदक दस्ते द्वारा चेकिंग अभ्यान चलाया जा रहा है सुरक्षा को लेकर प्रशासन कोई भी लापरवाही बरतना नहीं चाहता इस्थाने पुलिस के साथ पेरामिलेटरी फोर्स, अर्धसैनिक बल और पेसी बल की तैनाती भी की गई है साथ ही लकसर और मंगलॉर पुलिस ने नैशनल हाईवे और कजबे में ड्रोन कैमरों की मदद से भी निगरानी शुरू कर दिया जोनल अधिकारी पुलिस उपधिक्षक ने बताया कि कावडियों की सुरक्षा के लिए अतरिक्त पुलिस बल को तैनात किया गया है साथ ही ड्रोन कैमरे से भी आसपास की निगरानी की जा रही है शराती तत्व या अफवा फिलाने वाले लोगों के खिलाफ पुलिस कड़ी कारवाई करेई